हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं, मैं हूं Aakash और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Aakash lecture। तो चलिए आज शुरुआत करते हैं हम इस नए टॉपिक का। एक ही लेक्चर में पूरा टॉपिक क्लियर करने वाले हैं आज हम, ये पार्ट क्लियर करने वाले हैं आज हम। इसकी कोई प्लेलिस्ट नहीं होगी, एक ही लेक्चर में इसे ख़त्म करेंगे। चलिए अब शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए। आज हम, ये हमारा बिल्कुल नया लेक्चर है, इसकी आज हम शुरुआत करने वाले हैं। चलिए, तो इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर कीजिए। आप ये अपना खुद का चैनल समझ के चलिए। तो आज का हम ये लेक्चर शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले आप जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। शुरुआत इसकी यहीं से होती है कि घरेलू उत्पादों में सूक्ष्म जीव, माइक्रोवेव से हाउस्ड प्रोडक्ट्स, मतलब जो भी सूक्ष्म जीव होते हैं वो किस प्रकार से भूमिका निभाते हैं, कहाँ पर घरेलू उत्पादों में किस प्रकार से वो भूमिका निभाते हैं, इसके बारे में आज हम समझने की कोशिश करेंगे। चलिए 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 टॉपिक क्लियर करते चलते हैं और शुरुआत करते चलते हैं आज के इस वंडरफुल से लेक्चर की। अब करते हैं शुरुआत, चलो करते हैं शुरुआत। हाँ, तो पहला आएगा आज का पहला क्वेश्चन जो हैगा वो हैगा कि दही, मतलब दही जो है, दही बनाने में, या फिर इसको हम पढ़ के चलते हैं, चलो शुरू से पढ़ के चलते हैं, चलो आप क्लिक करते हैं इस बात। चलिए देखो, मानव का सूक्ष्म जीवों से, से जो संबंध है ना, मानव सभ्यता के प्रारंभ से ही चला आ रहा है। किण्वन द्वारा जो सुरा, जिसे ठीक है, सुरा का निर्माण, जिसे सीरा बोलते हैं, सीरा का निर्माण और हजारों वर्ष पुराने ग्रंथों में मिलता है। दही व पनीर का उत्पादन, ताड़ी, ताड़ी होती है ताड़ के वृक्ष से जो निकाल कर शराब बनाई जाती है वो ताड़ी होती है आदि का जो सदियों पुरानी परंपराएँ हैं, जिसे हम पहले वाइन या फिर मदिरा कहते थे, वो सभी ताड़ी होती है, ठीक है। आगे चलते हैं तो सूक्ष्म जीवों क्रियाओं के आधार पर उत्पन्न जो होने वाले जो भी घरेलू उत्पाद होते हैं वो निम्नलिखित हैं। अब एक एक करके हम सभी घरेलू उत्पादों का वर्णन करेंगे, लेकिन सबसे पहले सबसे पहले ना इसमें जो आने वाला है वो हैगा क्या, दही। तो दही का हम किस प्रकार से घरेलू उत्पाद के रूप में प्रयोग करते हैं, देखिए। चलिए अब हो गया बिल्कुल परफेक्ट। हाँ, तो अब हमको देखना है किसका दही का उत-, घरेलू उत्पाद के रूप में किस प्रकार से हम प्रयोग करते हैं, किसका, दही का। देखो सूक्ष्म जीवों क्रियाओं का जो सूक्ष्म जीव क्रियाओं का सर्वाधिक सामान्य उदाहरण ये जो है सर्वाधिक सामान्य उदाहरण होता है, ये सर्वाधिक सामान्य उदाहरण होता है जिसमें प्रत्येक व्यक्ति परिचित है। देखो दूध से दही का उत्पादन एक सूक्ष्म जीव के कारण ही होता है, ये अपने आप नहीं होता है, ये भी एक सूक्ष्म जीव के कारण होता है, ठीक है। अब इसमें हमें देखना है कि दूध में कुछ जीवाणु वृद्धि करते हैं, दूध में कुछ जीवाणु वृद्धि करते हैं। ये नहीं है कि जीवाणु विषाणु ये सभी हर वक्त मानव शरीर के लिए हानिकारक होते हैं, लेकिन कुछ एक कुछ कंडीशन में ये मानव शरीर को हानि नहीं पहुंचाते हैं और उनके आवश्यक उनको इन चीज़ों की ज़रूरत भी होती है, तो वो सूक्ष्म जीव हैगा मानव शरीर के जीवनचर्या को सहायक बनाते हैं। तो चलिए अब इसमें जो एक जीवाणु हैगा जिसको हम lactobacillus, lactic acid bacteria, lactic जिसे हम लैक्टोबैसिलस कहते हैं, ये मानव को हानि नहीं पहुंचाने वाला जीवाणु हैगा। ये जो हैगा दूध से दही बनाने में कार्य आने वाला एक जीवाणु है, ये दूध से दही का निर्माण करता है लैक्टोबैसिलस। देखो इसमें प्रमुख जो लैक्टोबैसिलस, स्ट्रेप्टोकोकस थर्मोफिलम, दूध में पाया जाने वाला अन्य जीवाणु भी है ये, ये भी दूध में क्या होता है, पाया जाता है। चलिए अगला देखते हैं, ये देखो अगला आ रहा है कि जो गुनगुने दूध में को जब निवेश द्रव्य यानी आरंभक जैसे इक्विलम के रूप में बड़ी मात्रा डाली जाती है, तब इसमें दही में उपस्थित जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया को अपनी वृद्धि के लिए उचित परिस्थितियाँ मिल जाती हैं। मतलब जैसे ही इस बैक्टीरिया के परिपक्वन के लिए जो उचित परिस्थितियाँ होती हैं वो परिस्थितियाँ मिलती हैं ना, तो ये परिपक्व हो जाता है, वृद्धि करने लगता है और अपनी डेवलपमेंट, अपनी ग्रोथ को बढ़ा देता है और एक अच्छे खासे जो है दूध से दही का निर्माण करता है। इसके लिए सबसे पहले क्या होता है, जीवाणु वृद्धि के समय, मतलब इसके लिए जो दूध है उतना गुनगुना होना चाहिए तब ये निर्मित होता है। यानी जो सैंतीस डिग्री सेल्सियस ताप पर ही यह है उसमें परिपक्व हो जाता है। उसके लिए जो उचित परिस्थिति होती है, अनुकूल परिस्थिति होती है, वह इतनी होती हैं।
ठीक है। अब इसमें जीवाणु की वृद्धि के समय जीवाणु दूध की जो है शर्करा, जो लैक्टोज को लैक्टिक एसिड से पादप अम्ल में दूध के स्कंदन के लिए उत्तरदायी होता है। इस क्रिया को दुग्ध प्रोटीन यानी कैसीन आंशिक रूप से इसमें पाया जाता है, वो सब अलग बात है। अब हमको ये देखना है, अब हमको यहाँ देखना है गुथा आटा। गुथे हुए आटे में भी कुछ क्या होते हैं, ऐसे ही सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं जो उसको लोचदार बनाते हैं, जिससे अच्छे से उसका खमण बन जाता है। जलेबी बनाने में तो इन्हीं का सूक्ष्म जीवों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, इनके बिना वहाँ पर कुछ नहीं हो सकता। इडली डोसा ये सभी जो हैं, इन सभी में कार आने वाला जो होता है वो सूक्ष्म जीव ही होता है। सूक्ष्म जीव के बिना ये कुछ भी नहीं होने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं और देखते हैं आगे इसमें क्या हैगा। गुथा हुआ आटा, गुथा हुआ आटे में भी ये पाए जाते हैं। भारत में अनेक जो खाद्य पदार्थ हैं, खाद्यान्न जैसे गेहूँ, चावल, दाल, चने या इनके मिश्रण के जो गुथे गुथे हुए ढीले ढाले जो आटे होते हैं, जिनमें किण्वन बनाए जाते हैं, जिसे किण्वित किया जाता है, वो किण्वन जो होते हैं, जो किण्वन बनाए जाते हैं ना, जो किण्वन बनाए जाते हैं, जैसे डो में, इडली में दालें, चावल, आटा जो है, भटूरे में मैदा, तंदूरी रोटी, आटा, मैदा, सुन के पानी आ गया मुँह में। चले, ये जो सभी बनाए जाते हैं ना, ये सूक्ष्म जीवों के द्वारा ही इनमें जो है लॉन्च बनाया जाता है, लोच आता है ना, इसी के द्वारा इसमें आता है। जैसे बेसन आदि में जो फर्मेंटेड यानी उनको फर्मेंटेड कर उनका रूप में प्रयोग किया जाता है, जिसका फर्मेंटेड के रूप में प्रयोग किया जाता है। इस किण्वन प्रक्रिया में एक या अन्य जो सूक्ष्म जीव प्रयोग होते हैं, यही जीव उस खाद्य पदार्थ की विशिष्ट सुवास यानी विशिष्ट सुवास यानी उसकी स्वाद, गठन संरचना और जो टेक्सचर व उसकी गुणवत्ता, टेक्सचर यानी कि स्वादिष्ट बनता है, टेस्ट होता है ना उसमें, उसको गुणवत्ता के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, अब इसमें आ जाता है जो आटे में जो फूली हुई उभरी या सल्क, इसमें सूक्ष्म जीव द्वारा जो कार्बन डाइऑक्साइड की कुछ उभरे हुए उभार बन जाते हैं। ऐसे अपने टोस्ट आप खाते हैं या ब्रेड खाते हैं, उसमें उभरे हुए या फिर खाली स्थान या छेदे छेदे से रह जाते हैं, वहाँ सभी क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है ना गैस, वो निकल जाती है, इसलिए वहाँ छेदे बन जाती हैं। ठीक है, तो इन सभी को बनाने में जो गुथे हुए आटे में मिलाकर दस से जो 10 से 12 घंटे तक इनको क्या होता है, छोड़ दिया जाता है। 10 से 12 घंटे बाद इन सभी का क्या होता है, निर्माण होता है। 10 से 12 घंटे तक इनको क्या कर दिया जाता है, गलाकर छोड़ दिया जाता है। अब 10 से 12 घंटे बाद जब ये सड़ जाती हैं, इनका किण्वन हो जाता है, तब तब इनसे बनाई जाती हैं ये चीज़ें जिसको हम स्वादिष्ट खाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं।
जी। इसमें आता है बेकरों में जो आटे, ईस्ट सभी को इसी प्रकार से बनाया जाता है। कुछ ना मिलने वाले इसमें कुछ जो वायुमंडल में उपस्थित जो सूक्ष्म जीव होते हैं ना, कुछ सूक्ष्म जीव का प्रयोग करके भी, जैसे ईस्ट होता है। अब एक ईस्ट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसे सैक्रोमाइसिस सेरिविसी कहते हैं, लैक्टोबैसिलस, स्ट्रेप्टोकोकस व कई अन्य जीवाणु। अभी अभी श्वसन व फर्मेंटेशन की प्रक्रिया में जो हैंगे वो ऑक्साइड गैस बनाते हैं। इस गैस के कारण जो गीला आटा होता है वो फूलता है व उसमें जगह जगह पर गैस के बुलबुले फंसे रहते हैं, वो दिखाई देने लगते हैं। तो करने पर इसमें क्या होता है, निकल जाती हैं ये गैस के जब सुखोते हैं इसे, तो इसमें जो गैस के बुलबुले होते हैं वो निकल जाते हैं, हमने बता दिया है। लेकिन उस स्थान पर क्या होता है, खाली स्थान शेष रह जाता है। डबल रोटी, ब्रेड ये सब इसमें होते हैं, स्पंजी जो भी होते हैं उन सभी ये चीज़ों में ये पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, चलिए आगे चलते हैं। तो ये देखिए अब आता है चीज या फिर पनीर, चीज या फिर पनीर, चीज या फिर क्या आता है पनीर। चलिए इसको देखते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है, मजा आने वाला। चीज या पनीर, अब जो होता है ना चीज, चीज जिस स्वादिष्ट खाते हैं ना आप, पनीर की सब्जी, पनीर, आह चीज या पनीर सूक्ष्म जीवों में उपयोग में बनाए जाने वाले सबसे पुराने खाद्य पदार्थ में से एक है ये पनीर। अब पनीर एक दुग्ध उत्पाद होता है, पनीर एक दुग्ध उत्पाद होता है, दूध से बनाया जाता है पनीर। किससे बनाया जाता है? पनीर दूध से बनाया जाता है। हम्म हम्म अब इसमें आता है पनीर एक जो है ना दुग्ध उत्पाद है। पनीर क्या है? एक दुग्ध उत्पाद है जो दूध के स्कंदन द्वारा बनाया जाता है, जिसे दूध के स्कंदन यानी दूध को फटाकर बनाया जाता है, जिसे हम साधारण भाषा में बोलते हैं। तो इसके स्कंदन द्वारा ये बनाया जाता है। इस द्रव का भाग बे को इसके जो अलग अलग लिया जाता है, ठोस स्कंदन भाग जिसमें प्रोटीन व वसा होते हैं, और नमी निकालने के लिए जो दबा कर रख दिया जाता है, इसे दबा कर रख दिया जाता है, और यही जो है पनीर कहलाता है। क्या कहलाता है ये? पनीर कहलाता है। इसका ठोस भाग बचता है ना, उसको दबाने के बाद जो ठोस भाग बचता है उसे हम क्या कहते हैं? पनीर कहते हैं। सामान्य रूप से बनने वाला ये पनीर जो है वो कोटेज पनीर कहलाता है। कौन सा पनीर कहलाता है? कोटेज पनीर कहलाता है। इसकी विशेषता दूध में उपस्थित जो सामान्य लैक्टोबैसिलस व स्ट्रेप्टोकोकस होता है ना, उसके कारण होती है। ये अन्य पनीर भी हो सकती हैं, स्विस पनीर या रॉकफोर्ट पनीर, ये सभी पनीर भी होते हैं। ये होता है पनीर, ये होता है पनीर, ये पनीर है।
चलिए आगे चलते हैं। अब आता है स्विस पनीर। कौन सा पनीर? स्विस पनीर। स्विस पनीर में क्या आएगा? बड़े बड़े छिद्र व विशिष्ट स्वाद, स्वाद स्विस पनीर की विशेषता है। इसमें छिद्र जो हैं वो प्रोपियो बैक्टीरियम जो होता है सार्मेनाई, उसके कारण आ जाते हैं। नामक बैक्टीरिया द्वारा बड़ी मात्रा में उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा इसमें जो छिद्र बन जाते हैं। चलिए ठीक है, आगे चलते हैं। अब आता है रॉकफोर्ट पनीर। तो एक कवक प्रजाति जिसे पेनिसिलियम रॉकफोर्टाई कहते हैं, उसके कारण जो वृद्धि एवं परिपक्वन होता है तो कवक द्वारा जो उत्पादित एंजाइम पनीर के गठन में परिवर्तन कर उसमें एक विशिष्ट सुगंध सुगंध विशिष्ट सुगंध उत्पन्न कर देते हैं। इस कवक में उपस्थित होने के कारण पनीर पर हल्के नीले रंग के धब्बे बन जाते हैं, छोटे-छोटे धब्बे बन जाते हैं। अच्छा मूल जो है रॉकफोर्ट पनीर भेड़ के दूध से बनाया जाता है। ये किससे बनाया जाता है? भेड़ के दूध से बनाया जाता है। इसको स्कंदित करने के लिए जो बछड़ों के अमाशय में दूध होता है उससे लाकर इसको फटाया जाता है, जिससे ये निकाल कर जिस मात्रा से फटा है थोड़ी सी मात्रा इसमें डाली जाती है, जिससे कि ये जम जाता है, फट जाता है अच्छे तरीके से। चलिए आगे चलते हैं। नहीं बदले, हाँ चलिए अब आता है अन्य घरेलू उत्पाद, अदर हाउस प्रोडक्ट भी हैं कोई। अब अन्य भी कोई प्रोडक्ट हैं जैसे टोडी। क्या है? टोडी। टोडी दक्षिण भारत में मुख्य भागों में जो टोडी है ना पारस्परिक पेय है। हम्म खेल हो गया। नशीला द्रव होता है टोडी। ये किससे बनाया जाता है? ताड़ के वृक्ष से। ताड़ का वृक्ष होता है ना, ताड़ के वृक्ष से निकाला जाता है तोड़ी को। चलिए चलिए देखो, पारंपरिक पेय होता है के रूप में प्रयोग किया जाने वाला ताड़ का वृक्ष के तने या पुष्प से स्राव को किण्वित कराकर तैयार किया जाता है, जिसे हम तोड़ी कहते हैं। बहुत ही नशीला द्रव होता है तोड़ी। चलिए मछलियों के किण्वन से भी निकाला जाता है। कैसे निकाला जाता है? देखो सोयाबीन बीस जो प्रारोहे के शीर्ष में किण्वन की जो सूक्ष्म जीवों का प्रयोग होता है, तो विशिष्ट जिसमें विशिष्ट खाद्य पदार्थ बनते हैं वो मछलियों का किण्वनों से निकाला जाता है, अलग बात है। हाँ हाँ चलिए आगे चलते हैं। अब किण्वित पेय देखना है तो देखो अनेक प्रकार के अल्कोहल किण्वन पेय में आते हैं। जो अनेक प्रकार के अल्कोहल होते हैं ना वो किसमें आते हैं? किण्वित पेय में आते हैं। अनेक प्रकार के जो अल्कोहल है ना वो किण्वित पेय में आते हैं। बनाने में सूक्ष्म जीवों का प्रयोग आदि काल से होता आ रहा है, आज से नहीं हो रहा है ये प्रयोग इनका, इनको बनाने में आदि काल से प्रयोग हो रहा है। <laughs> चलिए अब आता है सिद्धांत। अल्कोहलिक पेय बनाने में ईस्ट प्रजाति सैक्रोमाइसिस सेरिविसी, इसको आप याद रख लीजिए, ये क्वेश्चन बनता है पेपर में बार बार। ये देखिए यहाँ क्या से बनता है, इसमें ये बनता है, हम्म, हम्म, एल्कोहल, ये कि एल्कोहलिक जो पेय होते हैं उनको बनाने के लिए किस ईस्ट प्रजाति, किस ईस्ट प्रजाति का प्रयोग किया जाता है या फिर किस ईस्ट का प्रयोग सामान्यतः किया ही जाता है। तो वह कौन सी ईस्ट होती है? वह कौन सी ईस्ट होती है? वह ईस्ट होती है सैक्रोमाइसिस सेरिविसी। सैक्रोमाइसिस सेरिविसी, इसी ईस्ट का प्रयोग किया जाता है इनको बनाने के लिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अल्कोहल, चलिए अब तो ईस्ट शर्कराओं का किण्वन कर उसे जो अल्कोहल में बदल देती है। अब यह है अवायवीय जो श्वसन का ही प्रकार होता है, इसमें वायु की आवश्यकता नहीं होती है, ये अवायवीय श्वसन होता है, उसी का प्रकार होता है जिसमें निम्न प्रकार से प्रदर्शित किया गया है। चलिए आप सभी जानते हैं किसका फॉर्मूला, ग्लूकोज का formula C six H twelve O six किसका होता है, ग्लूकोज का होता है। अब इसमें कोई ईस्ट से इसकी क्रिया कराई जाती है, ईस्ट कौन सी ले लो, ईस्ट ले लो सैक्रोमाइसिस सेरिविसी। अब ईस्ट के ऊपर इससे क्रिया कराएँगे जब ग्लूकोज की, तो क्या होता है, ईस्ट से ये क्रिया कर कर इसमें जो कार्बन डाइऑक्साइड के दो मोल अणु हैं वो निष्कासित हो जाते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड के दो मोल या फिर दो अणु निष्कासित हो जाते हैं और जो इथाइल अल्कोहल है उसके दो अणु बनते हैं। इसमें इथाइल अल्कोहल के कितने अणु बनते हैं, इथाइल अल्कोहल के दो अणु बनते हैं। आप कर लीजिए पूरी क्रिया, कैसे करेंगे, C six H twelve O six, इससे क्या बनाना है, कार्बन डाइऑक्साइड के दो अणु निकल गए, ये हम जानते हैं, दो अणु निकाल लीजिए, बाकी सब काउंट करके यहाँ लिख दीजिए, इसके बन गए कितने बन गए, सी सिक्स हो रहे हैं, काउंट कर लीजिए, पूरा क्लियर है। और गैस ये निकल जाती है, जिस कारण से उसमें वो छेद बन जाते हैं उस उत्पाद में, लेकिन यहाँ पर पे है, इसमें कोई छेद नहीं बनेंगे, लेकिन इसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलना ही निकलना है। चलिए आगे देखते हैं। तो इस क्रिया में जो यह भी स्पष्ट होता है कि जो ईस्ट द्वारा जो एल्कोहल के निर्माण के लिए जो आधारी पदार्थ के रूप में जो कच्चा माल की आवश्यकता होती है ना, जो शर्करा, सॉरी शर्करा की जो आवश्यकता होती है, हम्म, चलिए शर्करा की आवश्यकता होती है, तो जो शर्करा युक्त आधारीय पदार्थ हैं जलीय विलयन में ताप की परिस्थिति व ऑक्सीजन की उपस्थिति में मिलने पर यह जो उपस्थित ईस्ट होता है वो शर्करा से किण्वित होकर अल्कोहल का निर्माण कर देता है। लेकिन ये सभी जो क्रियाएँ हैं वह किण्वन के बाद ही होती हैं, यानी उसके सड़ने के बाद ही ये सारी के सारे जो उत्पाद हैं वह बनाए जा सकते हैं। इससे पहले जो द्रव होता है उसको सड़ाया जाता है। चलिए आगे देखते हैं, इसमें हैगा अल्कोहल जो पेय हैं उनके प्रकार, टाइप्स ऑफ अल्कोहलिक जो बी, जो होती है ना बियर्स, उनका। <sighs> बेवरेजेस। चलिए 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 चलिए, बनने वाला अल्कोहलिक पदार्थ होता है ना, बनने वाला अल्कोहलिक पदार्थ, आधारीय पदार्थ के प्रकार, बनने वाले अल्कोहलिक आधारीय पदार्थ के प्रकार का किण्वन पेय के जो आसवन द्वारा निर्भर आधारीय पदार्थ को किण्वन, बाद में जो आसवन है उससे क्या बनता है, बियर बनता है, बियर बनता है, बियर, बियर बनाते हैं ना, जो बियर के प्रकार होते हैं वही देखने, वाइन, बियर, वाइन, ये सभी किसके प्रकार होते हैं, अल्कोहलिक पेय के प्रकार होते हैं, ये सभी अल्कोहलिक पेय होते हैं, इन्हें सभी में अल्कोहल होता है। बियर जो कि जो जौ होता है, जौ, जौ फसली पौधों में उगाए जाने वाली एक फसल होती है, जौ, जौ, जौ के जो माल्टेड स्टार्च होता है ना, उससे के उसको सड़ाकर जो है वाइन बनाया जाता है, उसको किण्वित कर कर क्या बना, वाइन बनाया जाता है, ठीक है। और अंगूर के रस के आधारीय पदार्थ के रूप में प्रयोग करके भी वाइन बनाई जा सकती है। अल्कोहलिक पेयों में अल्कोहल का जो मात्रा होती है पाँच से पंद्रह प्रतिशत होती है अल्कोहल की मात्रा इसमें, ठीक है। और whisky, rum, whisky, rum, gin, brandy, vodka आदि जो आसवित अल्कोहलिक पेय है ना, इन्हें सभी का अर्थ होता है ईस्ट द्वारा किण्वन कर कर ही ये सब बनाए जाते हैं। ईस्ट जो होता है उसको सड़ा कर, गला कर ये सभी चीजें बनाई जाती हैं। चलिए, इस इस आसवन पेयों में भी इसके निर्माण का प्रयोग किया जाता है। आधारीय पदार्थ का जो आधार पर भी अंतर होता है, जिसमें जो व्हिस्की है, माल्ट है, धान्य, ये सब इस धान्य खेतों से बनाई जाती है। प्राय जो सैक्रोमाइसिस सेरिविसी है का प्रयोग जो है बेकरी, बेकरी होती है ना, बेकरी में भी इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए, बेकरी में भी इसका प्रयोग किया जाता है, बेकरी में। हाँ, अब आता है एंटीबायोटिक्स। एंटीबायोटिक्स तो आप जाने होंगे ना, एंटीबायोटिक्स जो होती है ना, उनका प्रयोग भी, जो एंटीबायोटिक्स है ना, एंटीबायोटिक्स का प्रयोग भी, मतलब एंटीबायोटिक्स को का जो निर्माण होता है ना, वो निर्माण भी इन्हीं सूक्ष्म जीवों के द्वारा किया जाता है। मतलब सूक्ष्म जीवों के बिना एंटीबायोटिक्स का निर्माण नहीं होता। तो इन सूक्ष्म जीवों के बारे में अब हम पढ़ेंगे जिनके द्वारा एंटीबायोटिक्स का निर्माण होता है। चलिए चलिए, तो सबसे पहले हम देखेंगे सूक्ष्म जीव द्वारा उत्पन्न होने वाले एंटीबायोटिक्स जो है कि खोज जो है बीसवीं शताब्दी के जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण खोजों में से एक शतक था जिसमें इन सभी की खोज की गई। बीसवीं शताब्दी में ही इन सभी चीज़ों की क्या की गई थी, खोज की गई थी। या बीसवीं शताब्दी की जो खोजें थीं उनमें से ही एक खोज थी जिसे हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं। एंटीबायोटिक्स की जो खोज थी ना, वो बीसवीं शताब्दी के बनने वाले जो उत्पाद थे उनमें से एक खोज थी जो थी एंटीबायोटिक्स की खोज। खोज। चलिए आगे चलते हैं।
आगे देखेंगे सबसे पहला इसमें अब टॉपिक है जो अपना परिभाषा एंटीबायोटिक्स की क्या होती है, हम देख चुके हैं पिछले अध्याय में, लेकिन फिर एक बार फिर देखेंगे। जो एंटीबायोटिक्स का प्रा-, प्राथमिक रूप से सूक्ष्मधारी, जो सूक्ष्मधारी होते हैं ना, उनके द्वारा उत्पादित रासायनिक पदार्थ हैं जो अन्य सूक्ष्मधारियों या रोगजनों को या जीवाणुओं को या तो मार देती हैं या फिर उनको अप्रभावकारी कर देती हैं या फिर उनको नष्ट कर देती हैं। वो क्या कहलाते हैं? एंटीबायोटिक्स कहलाते हैं। अब बहुत सारे जो एंटीबायोटिक्स शब्द सबसे पहले जो 1942 में नया सेलमैन वैक्समैन ने इसका प्रयोग किया था, सेलमैन वैक्समैन ने इसका प्रतिपादित किया था किसको? एंटीबायोटिक शब्द को पहली बार सेलमैन वैक्समैन ने, और वो भी 1942 में। अब एंटीबायोटिक शब्द का पहली बार प्रयोग किया था। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इन सभी को आप याद करते रखें चलें, ठीक है। अब एंटीबायोटिक्स की खोज 1928 में अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, जो नीचे दिए गए हैं चित्र है गाना, वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग का है। इन्होंने पहली बार जो एंटीबायोटिक्स है उसका निर्माण किया था, जिसे हम पेनिसिलिनियम बोलते हैं। पेनिसिलिनियम का पहली बार इन्होंने अचानक ये कोई खोज कर रहे थे, उसमें इन्होंने ये गुण का इसका पता चल गया था एंटीबायोटिक्स के, और उसी समय से एंटीबायोटिक्स का निर्माण होना प्रारंभ हो गया। चलिए अब देखिए अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने जो अनजाने में अनजाने में हुई एक महत्वपूर्ण खोज जिसे सेरेंडिपिटी सेरेंडिपिटी कहा जाता है, जिसे पेनिसिलिनियम के अनजाने में हुई खोज को विज्ञान में इसे क्या एंटीबायोटिक्स नाम दिया दिया गया था। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग बैक्टीरिया जो हैगा स्ट्रेप्टो स्ट्रेप्टोफिलो जो कोकाई होता है ना, स्ट्रेप्टोफिलो कोकाई पर कार्य कर, करते हुए पाया कि उनकी कुछ जो बिना धुली कल्चर प्लेट के एक फंगस की वृद्धि हो गई थी। उस फंगस का नाम जो था वो पेनिसिलिनियम था। उस फंगस से इस निर्माण हुआ कि एक जो है एंटीबायोटिक्स का निर्माण हो गया। तो तभी से एंटीबायोटिक्स का प्रयोग किया जाने लगा किसमें, रोगों के उपचार में। ये देखिए अब है इसको कार्बनिक पदार्थ हैं और सूक्ष्म जीव जीव स्रोत हैं और उसके उपयोग हैं। अब इनको हमको देखना है बड़े ढंग से। चलिए इसमें सबसे पहले हम देखना है ना सिट्रिक अम्ल। अब सिट्रिक अम्ल से जो इसका सूक्ष्म जीव स्रोत होता है वो क्या होता है, एस्परजिलस नाइजर। मतलब सिट्रिक अम्ल जो होता है वो एस्परजिलस नाइजर के द्वारा बनाया जाता है, सिट्रिक अम्ल बनाया जाता है एस्परजिलस नाइजर। इसका उपयोग किसमें होता है भाई, कन्फेंसिनरी जो होती हैं या रंगाई जो प्रिज प्रिजर्वेटिव, इस सभी में इसका क्या होता है, उपयोग होता है। अब हम देखेंगे एसिटिक अम्ल। एसिटिक अम्ल किससे बनाया जाता है, एसिटोबैक्टर एसिटाई से एसिटिक अम्ल बनाया जाता है। मतलब ये कवक होते, इन सभी से जो एसिटिक अम्ल होता है वो बनाया जाता है। किससे एसिटिक अम्ल बनाया जाता है, एसिटोबैक्टर एसिटाई के द्वारा एसिटिक अम्ल का निर्माण किया जाता है। किसका निर्माण किया जाता है, एसिटिक अम्ल का निर्माण किया जाता है। और सिरका का प्रमुख घटक होता है, मतलब जो सिरका बनाने की, सिरके सिरका बनाने की विधि आपने देखी होगी, उसमें जो होता है एजेटोबैक्टर ही होता है जो एसिटिक अम्ल का निर्माण करता है। चलिए अब आता है ब्यूटारिक अम्ल। ब्यूटारिक अम्ल, ब्यूटारिक अम्ल को देखेंगे तो ब्यूटारिक अम्ल में क्या हैगा, जो क्लोस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिक कम, ब्यूटाइलिकम जो होता है उसके द्वारा इस उत्पाद को बनाया जाता है। ठीक है, इसका जो है का प्रयोग किसमें किया जाता है, फूड जो एडिटिव होती है ना, फूड एडिटिव के रूप में इसका तथा पशुओं में भी खाने के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है ब्यूटारिक अम्ल का। अब इसमें देखेंगे हम लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, लैक्टोबैसिलस बुल्गारिस, बुल्गारिस, लैक्टिक वो बैसिलस बुल्गारिस जो होता है उसके द्वारा बनाया जाता है लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल। इसमें क्या होता है, इसका प्रयोग जो होता है ना, उपयोग वो होता है दूध की प्रोटीन का स्कंदन। जो दूध होता है उसको जो प्रोटीन होती है उस प्रोटीन को स्कंदन करने में भी इसका प्रयोग किया जाता है, उसको विकृत, विकृत करने में, विकृत करने में। पढ़े हैं ना केमिस्ट्री में, प्रोटीन का विकृतीकरण, ये वही होता है, प्रोटीन का विकृतीकरण करने में इसका प्रयोग किया जाता है। ये भी एक रासायनिक क्रिया ही होती है। ठीक है, अब खाद्य संरक्षण या सुवासकारी जो फ्लेवरिंग, फ्लेवरिंग, फ्लेवरिंग आती है ना, ऊपर झाग बनता है, ऊपर फ्लेवर होता है, वो फ्लेवर उसको लाने में भी इसी का प्रयोग किया जाता है। अब हम देखेंगे जो ऑक्सैलिक अम्ल है, ऑक्सैलिक अम्ल है, ऑक्सैलिक अम्ल इसको किससे बनाया जाता है, इसको भी एक कवक से ही बनाया जाता है जिसका नाम है एस्परजिलस नाइजर कवक, उसके द्वारा इसको बनाया जाता है। अब इसमें ये तो पढ़ लिया कि कवक के द्वारा बनाया जाता है, लेकिन अब इसमें जो इसका प्रयोग किसमें किया जाता है, जो होते हैं लकड़ी की ब्लीच, लकड़ी की ब्लीच जानते हैं, बुरादा और मार्बल ब्लीच यानी लकड़ी को घिसकर उसका बुरादा निकाल कर उसको चिकना किया जाता है, उसको बोलते हैं ब्लीचिंग। और मार्बल पर चमक लाने में, मार्बल होता है ना, मार्बल पर घिसने में इसका प्रयोग किया जाता है। क्वार्ट्ज क्रिस्टल की सफाई में भी ऑक्सैलिक अम्ल का ही प्रयोग किया जाता है। चलिए और भी कुछ अन्य हैं, ये दो महत्वपूर्ण जैव सक्रिय पदार्थ निम्नलिखित हैं। जैव सक्रिय पदार्थ, उत्पाद जीव या फिर जो है इसके प्रयोग, इनको देखेंगे। अब हम सबसे पहले देखेंगे कि ये किस चीज के उपयोग में आने वाले एंटीबायोटिक्स हैं और किससे बनाई जाती हैं, इस सभी का जो है ना वर्णन करने वाले हैं। चलिए, साइक्लोस्पोरिन, जो साइक्लोस्पोरोरिन हैगी, इसका प्रयोग किसमें किया जाता है भाई? ट्राइकोडर्मा जो पॉलीस्पोरम है उसके द्वारा इसको निर्माण किया जाता है, उससे इसको प्राप्त किया जाता है। और ये अंग प्रत्यारोपण के जो रोगी होते हैं उनके लिए यही एंटीबायोटिक्स जो है दी जाती है। अंग प्रत्यारोपण वाले जो भी रोगी होते हैं उनको इसी यही वाली जो है एंटीबायोटिक्स दी जाती है। अब हैगा इसमें अगला वाला कि जो स्टेटिन है, जो मोनस्कस परप्यूरियस से इसका निर्माण होता है, ये एक ईस्ट होता है। रक्त में जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करना इसका कार्य होता है। जो रक्त में कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ जाता है उसको घटाने में इस औषधि का प्रयोग किया जाता है, इस एंटीबायोटिक का प्रयोग किया जाता है। इसकी टैबलेट दी जाती है, उससे सही हो जाता है। चलिए अंग देखेंगे बाह्यतमल उपचार में सूक्ष्म जीव, माइक्रोवेव सीवेज ट्रीटमेंट। चलिए बाह्यतमल यानी जो सीवेज होता है ना, उसमें भी इसका कुछ उपयोग किया जाता है। उसमें क्या उपयोग किया जाता है चलिए देखते हैं। देखो कस्बों, नगरों, शहरों में प्रतिदिन बहुत बड़ी मात्रा में जो अवशिष्ट जल, अवशिष्ट जल उत्पादित हो रहा है, अवशिष्ट जल उत्पादित हो रहा है, अवशिष्ट जल उत्पादित हो रहा है और इसमें से जल के साथ साथ अनेक प्रकार के ठोस भी होते हैं। इन अवशिष्टों में जो जल का प्रमुख घटक मनुष्य मल मूत्र ये सभी जो है जल में आते हैं। तो नगर में जो इसी व्यर्थ या अवशिष्ट जल को बाहित मल या फिर सीवेज कहा जाता है। जो भी मल मूत्र आता है ना उसको नदी में बहा देते हैं बड़े प्रेम भाव से, उसी को बाहित मल कहते हैं, उसी को सीवेज। अब सीवेज में बड़ी मात्रा में कार्बनिक पदार्थ जो होती हैं सूक्ष्म जीव होते हैं। इसमें जो उसको अपघटित करने वाले जो जीव होते हैं ना वो भी सूक्ष्म जीव होते हैं, ये तो सभी जानते ही हैं। तो अनेक जो रोगजनक सूक्ष्म जीवों का यह स्रोत होता है। प्रतिदिन बहुत बड़ी मात्रा में बनने वाले इसी सीवेज का जो निस्तारण किसी भी विभाग संरक्षण के लिए एक चुनौती भरा कार्य है। अब इसको प्राकृतिक जल स्रोत जैसे नदियों में नहीं डाला जा सकता क्योंकि इस प्रदूषण का एक बहुत बड़ा स्रोत होता है, लेकिन इसे डाला जा रहा है, कौन रोक सकता है। और दुर्भाग्यवश अनियंत्रित या फिर बेहतरी बेतरकीब जो होती है ना द्वारा शहरीकरण के कारण ऐसा भी किया जा रहा है कि इसको नदियों में भी फेंका जा रहा है, वहां भी इसको डाला जा रहा है। ठीक है, जो सीवेज के द्वारा ये प्रदूषण फैलाने का कार्य करता है। अब हम अगला इसमें अगला इसमें अगला इसमें देखने वाले हैं कि जो प्राथमिक उपचार के रूप में भी इसका प्रयोग किस प्रकार से हम जो सूक्ष्म जीव होती हैं वो प्राथमिक उपचार के रूप में, यानी जो प्राइमरी उपचार होता है सीवेज, उसके रूप में भी ये कार्य करते हैं। इतने ज़्यादा हमारे लिए लाभकारी होते हैं सूक्ष्म जीव। चलिए आगे देखेंगे हम्म, कि प्राथमिक उपचार में जो मौलिक रूप से छानने या फिर अवसादन जैसे जो भौतिक प्रक्रियाएं होती हैं वो सीवेज में उपस्थित छोटे व बड़े जो कणिकीय पदार्थ अलग कर दिए जाते हैं। सीवेज में अनेक प्रकार के आघुलित या घुलित या फिर आघुलित जो क्या होती हैं, सामग्रियाँ होती हैं जो कड़क है, पॉलीथीन है, कंकड़ पत्थर, पॉलीथीन, ये सारे के सारे जो ढक्कन, धातु के प्लास्टिक के टुकड़े, इन्हें सभी सबको सीवेज में अलग करने का कार्य किया जाता है प्रथम उपचार में, ठीक है। इनको सबको अलग किया जाता है वहाँ से, हैं। और प्रारंभ में सीवेज को जो क्रमिक रूप से छानकर इसे इसमें से तैयार वा ते, तैरने वाली जो अशुद्धियाँ जैसे कि जो पॉलीथीन है, कूड़ा करकट है, और ये को हटा दिया जाता है। अब सीवेज में उपस्थित जो धूल, रेत, मिट्टी व छोटे छोटे कंकड़ पत्थर को अलग करके भी इसको अलग किया जा सकता है। और जो अपंक या फिर प्राइमरी इस स्लज बोलते हैं, जो नीचे जम जाता है उसको अलग कर लेते हैं। और सीवेज का जो ऊपर वाला जो द्रव भरा या बाह्य स्राव या फिर जो बाह्य स्राव बनता है ना, उसको क्या करते हैं, इसमें बाह्य स्राव में प्राथमिक निष्पादन टंकी जो होती है, निष्पादन टंकी होती है, उस टंकी में द्वितीयक उपचार के लिए भेज दिया जाता है। और जो कंकड़ पत्थर होते हैं उनको अलग कर कर और बाहर फेंक दिया जाता है, कहीं विसर्जित कर दिया जाता है। चलिए अब इसका जो दूसरा है, ये तो प्राइमरी प्रोसेस थी इसकी, ये इसमें इसका इस इस उपकरण का उपयोग करके इसको बनाया जाता है। चलिए इसको आप देख लीजिए, एनसीईआरटी में दिया है बाकायदा आपकी। अब आप देखते हैं द्वितीयक उपचार अथवा जैविक उपचार। इसका द्वितीयक उपचार होता है जिसे हम जैविक उपचार कहते हैं, ये किस प्रकार से कार्य करता है इसको देखने वाले हैं अब हम। देखिए अब इसमें सेकेंडरी ट्रीटमेंट हैगा, इसे हम बायो बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट भी कहते हैं, इसको जैविक उपचार भी कहते हैं, क्योंकि इसमें जो जैविक कार्यों का उपयोग किया जाता है इसलिए इसे जैविक उपचार भी कहते हैं। चलिए अब शुरुआत करने वाले हैं हम इसकी। देखो प्राथमिक उपचार के बाद जो द्वितीयक उपचार के लिए बाह्य स्राव, देखिए इसमें सबसे पहले जो स्खलित था, जो स्लज था, यानी जो कंकड़ पत्थर थे, उसे तो हमने प्राथमिक ट्रीटमेंट के द्वारा जो प्राइमरी ट्रीटमेंट था उसमें ही उसको हमने अलग कर लिया था, उसको अलग कर लिया था। इसमें सिर्फ जो बाह्य था, जो घुलित था, वही द्रव लाया गया था, ठीक है। अब इसमें वो द्रव है उसी का होगा इसमें शुद्धिकरण। चलिए अब इसमें क्या होता है, उसको उपचार किया था। इन दोनों प्रकार की जो क्रियाओं में सीवेज के जो प्राथमिक जो बाह्य स्राव के कार्मिक पदार्थों की मात्रा धीरे धीरे कम हो जाती है, मतलब पहले में ज़्यादा थी, इसमें और कम हो जाएगी और अगले में फिर और कम हो जाएगी। देखो पहले चरण में प्राथमिक बाह्य स्राव में बड़ी बड़ी बातन व वायु संचालन जैसे एरेशन टंकियाँ होती हैं ना जी, इनका उपयोग लाया जाता है। इन टंकियों में तेजी से दबाव के साथ वायु पंप करने तथा बाह्य स्राव को यांत्रिक रूप से हिलाने की, की व्यवस्था होती है। इसका कार्य है कि जो जीवाणुओं को अच्छा वायवीय पर्यावरण उपलब्ध हो सा है हो सके और वो इस कार्य में जीवाणुओं का अच्छा वायु पर्यावरण जो है उपलब्ध हो सके और इसके कारण जो लाभकारी जो वायवीय सूक्ष्म जीवों में वृद्धि या उर्णक या फिर इसे फ्लास्क बोलते हैं के रूप में होने लगे और इस प्रकार से उनका जो क्या है अलग कर दिया जाता है, उनको अपघटित कर जो फ्लास्क को इसमें भी अलग कर लिया जाता है। अब इसका जो फाइनल ये इस प्रकार का इसका डायग्राम होता है। इसमें ऊपर से ये सभी को डाला जाता है, ऊपर से गैस निकल जाती है, या गोबर गैस का हैगा ये तो।
देखो अब अगर नई जो स्लरी को टैंक में डालने से पहले के लिए एक आवश्यक भी इसके बना दिया जाता है। तो गाँव में जो गोबर व कृषि अपशिष्ट बहुतायत से उपलब्ध होती है, अतः गाँव में ये काफ़ी सफल हुए हैं। अच्छा, ये गोबर गैस वाला आ गया। तो ऊपर वर्णित बायोगैस जो संयंत्र होता है, जो तैरने के जो ढक्कन प्रयोग प्रकार के होते हैं, इसे जो बायोगैस का है का ये। अच्छा, तो इसमें इस तरह जो डोम प्रकार के होते हैं वो पैसे प्रति मीथेन का उपयोग किया जाता है। बायोगैस का उपयोग हैगा ये बायोगैस बायोगैस बायो बायोगैस संयंत्र के लाभ देखिए आप। बायोगैस के अब जो बायोगैस संयंत्र होता है इसके लाभ भी होते हैं कुछ बायोगैस संयंत्र के। देखिए इसमें क्या होता है, संयंत्र जो होता है ना, बायो षड्यंत्र नहीं संयंत्र, सॉरी। बायोगैस का प्रयोग खाना बनाने हेतु गैस स्टोव के रूप में, ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है। बायोगैस धुएं से जो जलती, धुएं के लिए बिना धुएं के जलती है, ठीक है। अब बायोगैस का प्रयोग जो है घर में जो स्ट्रीट लाइट है उसको जलाने में भी की जा सकती है। आप इन सभी को पढ़ के रख लीजिए, बहुत ज़्यादा सरल होते हैं ये, तो इसमें कुछ समझाने लायक है नहीं आपके लिए। अब रासायनिक कीटनाशी या पीड़कनाशी के दुष्प्रभाव भी होते हैं, अब इनके इफेक्ट भी होते हैं कुछ। देखिए आप किसके जो इफेक्ट ऑफ जो केमिकल इंडस्ट्री इंडस्ट्रीसाइड हैं या फिर जो पेस्टिसाइड्स हैं उनके कुछ इसमें निर्माण होते हैं, दुष्प्रभाव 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 होते हैं, वो क्या होते हैं देखिए। सबसे पहले देखो, यह विषैली भी होती हैं, हानिकारक होती हैं, ये लाभदायक व हानिकारक दोनों प्रकार के कीटों को ये मार देते हैं। इनमें कोई भेद नहीं होता है कि ये लाभदायक है इसको नहीं मारना, ये सभी कीटों को क्या कर देते हैं, मार देते हैं। और इनकी जो वायु है ये कृषि क्षेत्र में अधिक प्रयोग किए जाने वाले हैं। चलिए तो इनको आप पढ़ के रख लीजिए, आपके लिए है ये बस, और कुछ नहीं है इसमें। हाँ ये देखिए, अब है ये जैव नियंत्रण विधियाँ के उदाहरण भी दिए हैं किसमें जैव नियंत्रण जैव नियंत्रण करने की कुछ विधियाँ होती हैं। आप इन दोनों कीटों से क्या होंगे, परिचित होंगे, ड्रैगन फ्लाई और लेडी बर्ड। लेडी बर्ड एक ऐसा वो आप ये शहर में तो नहीं मिलता है अधिकतर, ये शहर शहरीकरण में हो गया है, वहाँ पर ये नहीं पाया जाता है। वैसे कभी मिल जाए तो आपका सौभाग्य है, लेकिन ये मिलता है। ये एक जहाँ पर खेत होते हैं, कृषि क्षेत्र होता है, वहाँ पर ये अधिक पाया जाता है। लेडी बर्ड ये एक लाल या फिर पीले कलर का एक कीट होता है। इसमें जो ऊपर गोल गोल धब्बे बने होते हैं जो लाल कलर के होते हैं, ये पीला कलर का एक कीट होता है। और ड्रैगन फ्लाई तो ये मैं कह नहीं सकता शहरीकरण में भी इसका, हाँ अधिक से अधिक ये शहर में भी होता है और ये गाँव में भी होता है। क्यों ये होते हैं, ये मच्छर नियंत्रक होते हैं। ये किसको खाता है, ड्रैगन फ्लाई मच्छर को खाता है। बारिश के मौसम में ये अधिक दिखाई देता है, उड़ता फिरता रहता है ये बारिश के मौसम में, जिसे ड्रैगन फ्लाई बोलते हैं। ये ड्रैगन फ्लाई जो होता है वो मच्छर का को खाता है और अपना पालन पोषण करता है। उसके लिए ये, ये, ये मच्छर का चा, मच्छर इसका क्या होता है, चारा होता है, उसको खाता है। ये ये क्या होता है, जैव नियंत्रक होते हैं ये कीट, ठीक है। तो हानिकारक कीट पीड़कों या उनके जो लार्वाओं में उनकी जो प्राकृतिक जो परभक्षियों की मदद से नियंत्रित किया जा सकता है।
और उदाहरण के लिए लेडी बर्ड हो गया नामक परभक्षी कीट, जिसका लाल व काले निशान होते हैं, इसमें लाल या काले निशान हो सकते हैं, पीले पीले रंग का ये क्या होता है, कीट होता है। यह जो प्रयोग में जो एफिड के नियंत्रण में इसका प्रयोग किया जाता है, एफिड नियंत्रण में इसका प्रयोग किया जाता है, ये एफिड को खाता है। इसी प्रकार जो ड्रैगन फ्लाई होता है, इसका प्रयोग जो है मच्छरों के नियंत्रण में किया जाता है। ये किसको खाता है, मच्छरों को खाता है ड्रैगन फ्लाई, ये हमने बता दिया है। देखो जो है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, यह एक सूक्ष्म जैव नियंत्रक है का एक उत्तर जो उत्तम उदाहरण है। यह जो जीवाणुओं के छोटे छोटे पैकेटों में बाजार में उपलब्ध होता है। इन पैकेटों को ये कृषि क्षेत्र में प्रयोग होने वाले सारे सारे हैं, है ना। जिनका पानी मिलाकर वेद फसलों में वृक्ष या फिर जो ब्रेसिका आदि का छिड़काव किया जाता है। यहाँ जो कीटों को लार्वा द्वारा खा लिया जाता है और लार्वा का आहार नाल में विष, इनके जो आहार नाल होता है उसमें विष का उत्पादन हो जाता है और वो नष्ट हो जाते हैं। ये हैगा इसका, और कुछ नहीं है। ये हो गया जैव नियंत्रक। अब हम देख रहे हैं कदक जो कवक आधारित जो जैव नियंत्रक हैं वो क्या होते हैं। फंजाई बेस्ड जो बायो कंट्रोलर हैं वो कौन कौन से होते हैं उनको देखना है हमें। जैव नियंत्रक जिसे बोलते हैं, बायो कंट्रोलर वही होता है जो जैव नियंत्रक होता है। अब इसमें देखिए भाई, पादप रोगों के उपचार हेतु जो विकसित की जा रही यह जैव नियंत्रक की एक विधि कवक जो ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा एक कवक होता है, ट्राइकोडर्मा पर आधारित है। ट्राइकोडर्मा प्रजाति जड़ों के पर्यावरण में पाए जाने वाली एक सूक्ष्म जीवी फंगस होती है। यह पादपों को अनेक रोगजनकों से के लिए प्रभावकारी होती है। मतलब ये ऐसा होता है भाई, कवक होती है ना, कवक ये पौधों की जड़ों में ट्राइकोडर्मा एक प्रजाति होती है, ये उनकी जड़ों में रहती है और वहीं से अपना कार्य करती है, वहीं से अपना वर्क करती है। तो देखिए बैक्यूलो वायरस, अब बैक्यूलो वायरस भी एक जैव नियंत्रक होता है, बायो कंट्रोलर होता है। इसका प्रयोग जो कैसे किया जाता है वो देखिए आप। देखो जो बैक्यूलियो वायरस है, कीटों व अन्य आर्थ्रोपोडा पर आक्रमणकारी रोगजनक होते हैं जो जैव नियंत्रण व प्रयोग किए जाने वाले जो अधिकांश जो बैक्यूलोरो वायरस या फिर जो न्यूक्लियो पॉली हाइड्रोवायरस होते हैं, ये जो सभी होते हैं ना, ये विषाणुओं के जैव नियंत्रण में ही प्रयोग किए जाते हैं। ये विषाणुओं के जैव नियंत्रण में इनको प्रयोग किया जाता है। देखो यह प्रजाति जो है विशिष्ट विशिष्ट प्रकार के होते हैं। ये प्रजाति कैसी होती है? विशिष्ट प्रकार की होती है। ये प्रजाति विशिष्ट प्रकार के होती हैं, अर्थात केवल लक्ष्य प्रजाति को ही नुकसान पहुंचाती हैं और किसी को ये नुकसान नहीं पहुंचाते हैं। तो अन्य कीट इनमें अप्रभावित रहते हैं। इनका अर्थ है कि इसका जो सीमित कीटनाशी है वही प्रभाव, उसी पर इसका प्रभाव होता है। जिसके लिए इसको बनाया गया है उस पर ही इसका प्रभाव होगा और किसी पर ये दुष्प्रभाव नहीं डालेंगे। अब इनका जो है द्वारा मनुष्य, पशु पक्षी, भेड़, पौधों द्वारा कोई दुष्प्रयोग नहीं होता है, इस पर कोई भी इसका जो है ना दुष्प्रयोग इसका नहीं होता है। तो पा, जो पारिस्थितिकी रूप से संवेदनशील क्षेत्र में प्रयोग या समन्वित जो पीड़क प्रबंधन द्वारा लाभ जो लाभ द्वारा जो लाभकारी कीटों का संरक्षण के प्रयासों में ये मतलब लाभकारी होते हैं भाई, इनको रखिए आप याद।
अब आते हैं जैव नियंत्रक के कुछ लाभ भी होते हैं, एडवांटेज ऑफ बायो कंट्रोलर, इनके कुछ लाभ भी होते हैं जैव नियंत्रक के। देखो यह विधि जो है परिस्थिति मित्र होती है, पारिस्थितिक मित्र, पारिस्थितिक मित्र यानी जो पारिस्थितिक तंत्र को कोई दुष्प्रभाव नहीं पहुंचाती है, उस पर कोई, अ, उसको कोई डिसएडवांटेज नहीं देती है, वह होती है ये, ठीक है। इस समझ रखिए आप। देखो यह विधि पारिस्थितिक मित्र होती है, अर्थात यह पर्यावरण को प्रदूषित नहीं करती है। उसमें क्या होता है, पर्यावरण में पॉल्यूशन नहीं करती है ये, ठीक है। अब देखिए ये किसी विषाक्त पदार्थ का प्रयोग नहीं होता है, इसमें कोई जो विषाक्त पदार्थ होता है ना, जिसे हम टॉक्साइड, टॉक्साइड किसी टॉक्सिक को, टॉक्सिक अम्ल को या टॉक्साइड को ये निर्मित नहीं करता है। चलिए आगे चलते हैं। यह जो है विषाक्त रासायनिक पर हमारी निर्भरता कम करता है, मतलब जो विषाक्तों को, रासायनिकों का हम अधिक दिन आए दिन प्रयोग करते जा रहे हैं ना, उनको ये निर्भरता कम करते हैं अगर इसका यूज आप करें तो। <laughs> अतः इनके जो निर्माण में होने वाला प्रदूषण नहीं होता है, कोई प्रदूषण नहीं करते हैं ये, लेकिन जो रासायनिक पदार्थ होते हैं बहुत ज़्यादा प्रदूषण करते हैं। और देखिए आगे, यह पीड़कों में को पूर्ण रूप से समाप्त नहीं कर उनका नियंत्रण स्तर पर बनाए रखते हैं, अतः यह पारिस्थितिक संतुलन को बिगड़ता नहीं है। ये जो पारिस्थितिक संतुलन होता है ना, उसको बिगड़ने नहीं देते हैं ये, उसमें गड़बड़ गड़बड़ी नहीं लाते हैं ये, ठीक है, उसको इक्वल मतलब अपने एक बिंदास तरीके से चलने देते हैं। चलिए अब आता है जैव उर्वरक के रूप में जो सूक्ष्म जीव हैं उनका भी प्रयोग होता है भाई। सूक्ष्म जीवों का प्रयोग होता है जैव उर्वरक के रूप में। कैसे होता है? देखो पर्यावरण प्रदूषण आज के समय की जो पर्यावरण संबंधी एक प्रमुख मुद्दा बन गया है कि पर्यावरण प्रदूषण तो हो रहा है, जैव रासायनिक हो, ध्वनि प्रदूषण, मतलब कोई सा भी प्रदूषण हो, उसमें सब सभी जैव रासायनिक जो प्रदूषण है ना, कृषि क्षेत्र में ये रासायनिक खादों का उपयोग कर कर बहुत ज़्यादा प्रदूषण किया जा रहा है। लेकिन जो जैव उर्वरक हैं वो जो है ना, जो प्रदूषण है ना उसको बहुत कम कर देते हैं, ये प्रदूषण करते ही नहीं है। कृषि उत्पादन नियंत्रण जो बढ़ती मांग भी अधिक उत्पादकता भी बढ़ा देती हैं और ये प्रदूषण भी नहीं करती हैं, इसलिए इनका ही प्रयोग किया जाना चाहिए। किसका? जैव और उर्वरकों का, लेकिन इसका प्रयोग नहीं किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। तो क्या हाँ हो गया ना, चलिए अब देखेंगे इसमें कि जो जैविक खाद अधिक प्रयोग किए को प्रभाव भी कुछ नहीं होती है और जैविक कृषि में इसका उर्वरक होता, इसी प्रयोग, इसी खाद का प्रयोग होता है। किसमें? जैविक कृषि में जैविक खाद का ही प्रयोग होगा भाई जैविक कृषि में। तो चलिए अब हम देखेंगे रासायनिक जो खादों के दुष्प्रभाव भी होती हैं। हाँ, रासायनिक खादों के दुष्प्रभाव तो होने ही होने भाई। देखो इसमें क्या आएगा, जो इफेक्ट, इफेक्ट ऑफ जो केमिकल फर्टिलाइजर हैं, इफेक्ट उनके कुछ इफेक्ट पड़ते हैं, साइड इफेक्ट पड़ते हैं, वो क्या होते हैं? रासायनिक खादों के उपयोग पड़ते हैं, उपयोग से पड़ते हैं। कैसे पड़ती हैं भाई? रासायनिक खाद बहुत खतरनाक होते हैं, तो समझ के रखिए। देखिए इसका प्रयोग जो है मृदा के जो रसायन है को परिवर्तित कर देता है, मृदा या तो अधिक अम्लीय या फिर क्षारीय हो जाती है। और ये इसका बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है कृषि पर। अगर तुम्हारी ये मृदा है अधिक अम्लीय हो जाती है तब भी उसमें कृषि प्रॉपर नहीं होती है, और यदि क्षारीय हो जाती है तो भी उसमें कृषि प्रॉपर नहीं होती है। इसलिए समय समय पर कृषि में जो है पीएच की मात्रा की क्या की जाती है, इसकी गणना की जाती है। आप देखेंगे वो सैंपल को लिया जाता है आपके खेतों के चारों कोनों से और फिर उसका क्या जाता है, टेस्ट किया जाता है। वो इस कृषि में आता है कि इसमें पीएच अम्लीय है या फिर माध्यम है, पीएच की उसमें गणना की जाती है। चलिए देखो, इसके जो अधिक प्रयोग में मृदा का गठन पर प्रभाव डाला जाता है तथा उसकी जो जल धारण क्षमता है उसको भी कम किया जाता है इसमें, इसके द्वारा। अ, मतलब आए दिन जो सूखा आ रहा है ना वो इसी के कारण आ रहा है, रासायनिक खादों के प्रयोग के कारण आ रहा है। ये क्या कर देता है, जो मृदा होती है उसमें जल धारण, उनके जल को संरक्षित करने की वो क्षमता को कम कर देती है, जिससे कि जल की कमी हो जाती है तो सूखा आता है। ठीक है, अब बता चूंकि इसका उत्पादन फैक्ट्री में होता है, आता है ये प्रदूषणकारी भी होता है, इसको फैक्ट्री में जो है बनाया जाता है, इसलिए ये फैक्ट्री में जो है केमिकल यानी कि जो वायु प्रदूषण उसको भी अधिक करता है, लेकिन जैविक खाद ऐसा कुछ नहीं करते। अब साथ साथ ही रासायनिक खादों के प्रयोग में उत्पादन में जो अल्प अवधि वृद्धि होती है, ठीक है, अब जैविक उर्वरक होती है। देखिए मृदा में पोषक गुणवत्ता को समृद्ध करने वाले जीव जो जैविक उर्वरक कहलाती हैं, जीवाणु, फंजाई व साइनोबैक्टीरिया के प्रमुख उत्पाद होती हैं। मतलब जो जैविक जो खाद होती है ना वो जैविक पर्यावरण के ही द्वारा निर्मित किए जाते हैं और कम पैसे में भी ये इसको किया जा सकता है, लेकिन रासायनिक खादों के लिए हम ज़्यादा पैसे वेस्ट कर देते हैं। अब अब हम पढ़ेंगे सबसे पहले जीवाणु। जीवाणु को पढ़ते आएंगे। सबसे पहले जीवाणु क्या है, जीवाणु के बारे में देखेंगे। देखो जीवाणु जो होता है बैक्टीरिया होता है। क्या होता है? बैक्टीरिया होता है, सभी जानते हैं। देखो जो जीवाणु है ना, चलिए, तो जीवाणु बैक्टीरिया यानी नाइट्रोजन पौधों की वृद्धि को सीमित करने वाला एक प्रमुख पोषक तत्व होता है। प्रमुख क्या होता है? ये पोषक तत्व होता है। ये वायुमंडल में लगभग अठहत्तर प्रतिशत नाइट्रोजन पाई जाती है, सभी जानते हैं। लेकिन हरे पौधे इस नाइट्रोजन का प्रयोग करने में असमर्थ होते हैं। हरे पौधों में एक ऐसे कुछ गुण आ जाते हैं कि इस नाइट्रोजन को वो पूरा एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं, पूरा एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं। तो कुछ सूक्ष्मजीव इस वायुमंडलीय जो नाइट्रोजन है उसकी स्थिरीकरण की क्षमता रखते हैं और उसका स्थिरीकरण करते हैं। एनाबीना, नॉस्टॉक, ये सभी इसमें आते हैं। चलिए आगे पढ़ के रखेंगे सभी को, कोई बड़ी बात नहीं है, जल्दी जल्दी नहीं पढ़ रहे हैं, बिल्कुल धीरे धीरे चल रहे हैं, सबको देखेंगे। अब सहजीव, सहजीवी जीवाणु भी होते हैं, सहजीवी जीवाणु भी होते हैं। देखो इसमें क्या आता है भाई, सहजीवी, इसको याद रख लीजिए, बर्ड को ही सहजीवी जीवाणु, साथ साथ जीवन यापन करने वाले जीवाणु होते हैं सहजीवी जीवाणु। देखो लेग्यूम पौधों की जो ग्रंथिल जड़ें होती हैं उनमें जो राइजोबियम नामक एक सहजीवी जीवाणु होता है, कौन सा, कौन सा? राइजोबियम। राइजोबियम नामक एक सहजीवी जीवाणु होता है या पाए जाते हैं। यह जीवाणु वायुमंडल की जो मुक्त नाइट्रोजन है में पौधों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले या सकने वाले सबसे योग्य रूप होते हैं।
नाइट्रोजन को ये पौधों को ग्रहण करते हैं। कौन? राइजोबियम। ये लेग्यूम पौधों की, ऐसे दाल वाले जो पौधे होती हैं ना, ऐसे दालें प्राप्त होती हैं, चना, सोयाबीन और जो भी दाल वाले, मटर, मटर हुआ, क्या बोलते हैं उसे, उड़द और सभी ऑल इंक्लूडेड, इसमें वो सभी इंक्लूड किए जा सकते हैं जो दाल प्राप्त करते हैं, दाल प्राप्त करते हैं। दाल वाले सभी पौधों में ये उनकी जड़ों में पाई जाती है, गांठ पाई जाती है छोटी सी। किसी अभी चने का मौसम चल रहा है, एक काम कीजिए आप चने को उखाड़ के उसके नीचे पौधा होता है ना, उसमें एक छोटी सी गठान पाई जाती है उसकी जड़ में, वही होती हैं ये सहजीवी जीवाणु जिसको हम राइजोबियम कहते हैं, वही होता है। चलिए अब आता है जो मुक्त जीवी जीवाणु, इसमें फ्री लिविंग बैक्टीरिया भी होते हैं कुछ, मतलब अपने आप में जो फ्री रहते हैं, किसी के साथ सहजीवी संबंध नहीं रखते हैं, किसी के साथ संबंध नहीं रखते हैं, वो सहजीवी अकेले रहते हैं भाई, किसी के साथ संबंध नहीं रखते हैं। अब उनमें से कौन सा है? उनमें से भी कुछ हैं। देखिए मुक्त जीवी जीवाणु कौन कौन से होते हैं? फ्री लिविंग बैक्टीरिया भी होते हैं इसमें। मृदा में रहने वाले कुछ मुक्त जीवी जीवाणु जो है वो वायुमंडलीय नाइट्रोजन वायुमंडलीय नाइट्रोजन के पौधों द्वारा प्रयोग किए जा सकने योग्य लवणों द्वारा एक मृदा के जो नाइट्रोजन के समृद्ध कर देते हैं। जैसे जो हो गया एजोस्पाइरिलम, एजिटोबैक्टर, एजिटोबैक्टर ये इसी में आता है। इसका महत्वपूर्ण जो उदाहरण है एजिटोबैक्टर, मुक्त जीवी जीवाणु का एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये उदाहरण होता है एजिटोबैक्टर या फिर एजोस्पाइरिलम, ये दोनों उदाहरण है मुक्त जीवी, इनको याद रख लीजिए आप। मुक्त जीवी जीवाणु कौन कौन से होते हैं भाई? मुक्त जीवी जीवाणु होते हैं एजोस्पाइरिलम, एजिटोबैक्टर, एजोस्पाइरिलम, एजिटोबैक्टर। चलिए दोनों को याद रख लीजिए। चलिए आगे चलते हैं ना, आगे चलते हैं। तो आगे क्या हैगा इसमें देखिए, अब आगे चलें तो आगे आएगा कवक यानी फंजाई। अब फंजाई में भाई बहुत ज़्यादा ये महत्वपूर्ण होता है जैविक नियंत्रक में, ये बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है फंजाई। फंजाई का एक सबसे महत्वपूर्ण जो है ना माइकोराइजा, जिसको आप परिचित होंगे, माइकोराइजा। माइकोराइजा इसका संबंध बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखिए माइकोराइजा किसी कवक का वह उच्च वर्ग में पादपों की जड़ों के बीच का एक सहजीवी संबंध जिसे माइकोराइजा कहता है या कहलाता है, माइकोराइजा कहलाता है। तो अनेक फंजाई जो पौधों के साथ इस प्रकार का जो सहजीवी संबंध बनाते हैं, कवक जो है साझेदार भूमि से खनिज लवणों को या फिर विशेषकर जो फास फास्फोरस अवशेषित करने में ये प्रयोग किए जाते हैं। कम ताप पर जब कोई पौधा अवशोषित की प्रक्रिया बंद पड़ जाती है तो मतलब ये सभी कार्यों के लिए अब माइकोराइजा में पौधों में होने वाले लाभ, माइकोराइजा जो संबंध होता है उससे पौधों को कुछ लाभ तो होते होंगे, तो पौधों के लाभ देख लीजिए। देखो फंगस भूमि में ऐसे जो खनिज लवण विशेष रूप से फास्फोरस अवशोषित कर पौधों को देता है। मतलब ये पौधों मतलब जमीन से क्या करता है, फास्फोरस को अवशोषित करता है और पौधों को दे देता है। कितना ज्यादा दानवीर होता है। देखिए अब माइकोराइजा के कारण पौधों को जो जड़जन्य जो रोगजनकों का प्रतिरोधकता भी प्राप्त होती है, उनसे लड़ने की जो प्रतिरोधकता होती है उसको भी प्राप्त करता है पौधों को। अब पौधों की जो लवणीयता बस सूखे से सहमत करने की क्षमता को बढ़ा देता है, पादप की जो समग्र वृद्धि व विकास को सुधार सकता हो, उसमें सुधार देता है। चलिए अब आता है कवक वंश जो ग्लोमस, हाँ ये सहजीवी संबंध होता है भाई कवक का। जो ग्लोमस के अनेक सदस्य माइकोराइजा निर्माण करते हैं, यानी सहजीवी संबंध करते हैं, सहजीवी संबंध रखते हैं। माइकोराइजा प्रमुख दो प्रकार के होते हैं, एच एक्टोमाइकोराइजा और एंडोमाइकोराइजा। अब एक्टो और एंजो का मतलब देखिए, एक्टो यानी जो बाहर वाला होता है और एंडो यानी जो अंदर वाला होता है, ये दो होते हैं, एक्टो और एंडो। चलिए सबसे पहले देखेंगे हम एक्टोमाइकोराइजा क्या होता है। एक्टोमाइकोराइजा क्या होता है, एक्टोमाइकोराइजा देखेंगे सबसे पहले देखिए इसमें जड़ों की सतह के ऊपर फंगस जो सतह के ऊपर, हमने बोला ना ऊपर वाला, ऊपर वाला, अंदर वाला नहीं, बाहर वाला, बाहर वाला, बाहर वाला, ठीक है, ऊपर वाला जिसे मेटल बोलते हैं, मेटल का निर्माण कर देता है। मेटल के में से कवक सूत्र जो पौधों की जड़ों में जो कॉर्टेक्स व मृदा में फैल रहता है और ओक, चीड़, फेगस आदि में जो एंडोमाइकोराइजी पाए जाती हैं, यह जड़ जन्य रोगजनकों के पौधों से बचाता है। मतलब जड़ जन्य जो जड़ में जो रोग होते हैं ना उनसे इसका रक्षा करता है। चलिए अब आता है एंडोमाइकोराइजा। एंडोमाइकोराइजा यानी अंदर वाला, सिंपल बात, एंडर, एंडो यानी अंदर वाला। चल देखिए, देखो इस प्रकार के माइकोराइजा में जो फंगस है बाह्य मेटल नहीं बनाती हैं, अपितु एक ढीले से ताने बाने के रूप में पाई जाती हैं। इसमें से कुछ जो हैं कवक तंतु मृदा में प्रवेश कर जाती हैं, उसको जड़ में कॉर्टेक्स के रूप में प्रवेश कर जाती हैं। जैसे आर्किड्स हो गया कि इस प्रकार का जो माइकोराइजा वो पाए जाते हैं। देखो कुछ जो हाइफा जड़ में जो कोशिकाओं में प्रवेश में जो वेसिकल बनाते हैं, इस संबंध में जो वेस्क्यूलियर जो आरवस्क्यूला माइकोराइजा है, जिसे भाम बोलते हैं, बाम, बाम, बी ए एम, बाम, ये बहुत महत्वपूर्ण जो है का इंपोर्टेंट इसका उदाहरण होता है। किसका? एंडोमाइकोराइजा का उदाहरण क्या होता है? बी ए एम, बाम, जो उसका, उसका उदाहरण होता है। चलिए अब इसका जो अगला है ना वो है साइनोबैक्टीरिया। अब हम किसको देखने वाले हैं, साइनोबैक्टीरिया के लिए करने वाले हैं। अब हम देखेंगे साइनोबैक्टीरिया जो है वो किस प्रकार से कार्य करता है इस पर साइनोबैक्टीरिया। तो साइनोबैक्टीरिया जो प्रोकैरियोटिक स्वपोषी सूक्ष्म जीव हैं जो जलीय व स्थलीय पर्यावरण व्यापक रूप से पाए जाते हैं। इनमें से जो अनेक हैं वो नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता रखते हैं। इनमें से जो बहुत ज़्यादा हैं जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्षमता रखते हैं, नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं। तो जैसे एनाबीना, ये साइनोबैक्टीरिया, एनाबीना, नास्टाक, ओसिलेटोरिया, ओसिलोटोरिया, ओसिलोटोरिया, ये सभी क्या होते हैं? एक घंटा हो गया भाई, दर्द। ओसिलोटोरिया, ओसिलोटोरिया जो होता है ना वो साइनोबैक्टीरिया होता है। क्या होता है? साइनोबैक्टीरिया। अच्छा, इन सभी को उदाहरणों को याद रख लीजिए भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं उदाहरण, बार बार बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं उदाहरण। इन्हीं से क्वेश्चन बनते हैं जो वन मार्क्स क्वेश्चन बनते हैं, या फिर टू मार्क्स में भी आ जाते हैं, थ्री मार्क्स में भी आ जाते हैं इनके नाम लिखने के लिए कि दो साइनोबैक्टीरिया या फिर उदाहरण लिखिए, कवक के उदाहरण लिखिए जो सहजीवी संबंधित करते हैं, तो कैसे लिखेंगे आप, इनको याद रखना जरूरी होता है उसमें। चलिए देखो, धान के खेतों में जो साइनोबैक्टीरिया नामक जो जीवा जो होता है ना साइनोबैक्टीरिया, जो यही पाया जाता है धान के खेतों में, धान के खेतों में साइनोबैक्टीरिया पाया जाता है जो जैव उर्वरक का कार्य करता है। तो साइनोबैक्टीरिया के सामान्य रूप से जो नील हरित शैवाल होती है ना, उसी को कहा जाता है साइनोबैक्टीरिया, नील हरित शैवाल होती है। इसको हम इलेवेंथ में पढ़ चुके तो हैं। या नाइट्रोजन स्थिरीकरण में अतिरिक्त वृद्धि मृदा में जो कार्बनिक पदार्थों की मात्रा में भी वृद्धि करती है, अतः यह मृदा की उर्वरता को क्या कर देती है, बढ़ा देती है मृदा की उर्वरता को। ये आपने देखा होगा अक्सर जो धान के खेत होते हैं उनमें धान की कटाई के बाद जो भी गेहूं या फिर चने बोए जाते हैं तो क्या मज़ेदार वो फसल होती है। क्यों होती है? क्योंकि धान के खेतों में जो होता है ना वो साइनोबैक्टीरिया ही होता है। साइनोबैक्टीरिया कुछ पौधों के साथ सहजीवी संबंध भी बना बनाते हैं। अब ये क्या होते हैं, कुछ पौधे होते हैं उनके साथ सहजीवी संबंध, उनके साथ संबंध भी बनाकर रहते हैं भाई, रिलेशनशिप बनाते हैं। कैसे हैं देखो, देखो एजोला एनाबीना, एजोला व एनाबीना जो है ना वो सहजीविता फर्न एजोला व एनाबीना का सहजीवी संबंध है। इसमें सहजीविता एक फर्न होती है जिसे एजोला बोलते हैं और एनाबीना सहजीवी संबंध, इन दोनों के बीच क्या होता है, एक संबंध होता है, रिलेशनशिप होती है, एक सहजीवी संबंध, संबंध बनाते हैं जी एनाबीना। और साय कैडी, जो साइकैडी होते हैं वो साइकस कोरोलाइड जड़ों के साथ सहजीवी रूप में पाया जाता है। ये सभी को आप ये बिल्कुल उदाहरण के तौर पर रख लीजिए भाई, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं ये टॉपिक, ये पार्ट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऐसी बात नहीं है। चलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये पार्ट भी। अब आता है मानव कल्याण में जो सूक्ष्म जीवों के संबंधित कुछ रोचक जानकारियां भी देना हम आपको चाहेंगे, इसमें कुछ रोचक जानकारियां भी हैं, उनको भी देख लीजिए आप। जो ओलोसाइरा या जैसे फर्टिलिसिमा खेतों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाला एक सबसे सक्रिय जीव होता है। खेतों में जो नाइट्रोजन के स्थिरीकरण स्थिरीकरण करने वाला ये सबसे सक्रिय जीव होता है। और डीडीटी जो बोलते हैं इसे एड्रियन बा बीएससी खतरनाक जो ऑर्गोक्लोरिन प्रकार का कीटनाशक होता है, जो खर खरपतवारों के नियंत्रण के लिए अनेक जो उनके जो रोगजनक हैं के रूप में कवक जीवाणुओं का प्रयोग किया जाता है। इसको आप रखिए याद। ओह, आपके बहुत इंतज़ार के बाद आज ये टॉपिक क्लियर हुआ है। एक ही लेक्चर में पार्ट खल्लास, पूरा पार्ट कंप्लीट कर दिया है हमने एक ही लेक्चर में। इसको ज़रूर देखिए दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये। इसको आप करके रख लीजिए, अच्छे से याद कीजिए, अच्छे से पढ़िए, बार बार पढ़िए, दो से तीन बार वीडियो को देखिए, समझ में बिल्कुल आ जाएगा, मेरी गारंटी है, बिल्कुल समझ में आने वाला है। बिल्कुल धीरे धीरे धीमे धीमे समझाया है भाई, धीरे धीरे पूरा समझ में आना आपकी जिम्मेदारी है, समझना ही पड़ेगा। चलिए तो आज का ये लेक्चर यहीं ख़त्म करते हैं। और इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद। चलिए।